हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope you are super fine and अच्छे से एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो। कर रहे हो ना? एक छोटी सी बात, आप अगर एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो पहले important topics and important chapters कर लो। वो हमें कैसे पता लगेगा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स या चैप्टर्स क्या हैं? प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठाओ, जैसे लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर, वहां पे देखो किस टॉपिक से हर बार क्वेश्चन आ रहा है। जैसे अगर मैं functions की बात करूँ तो one one on to से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। रिलेशन की बात करूँ तो इक्विवेलेंस रिलेशन से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। मतलब कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपको पहले तैयार करना है। ये नहीं फर्स्ट पेज से तैयारी करने स्टार्ट हो और एंड तक जा रहे हो, नहीं नहीं, पहले इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पिक करो, चाहे वो मेरा maths का सब्जेक्ट हो, चाहे आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, पहले जो हर बार पेपर में आता है पहले उसे तैयार करो, ठीक है। देखो तैयारी करने के दो मेथड होते हैं। देखो ये मेरे पास मान लो ये पूरा सिलेबस है, या तो एक बच्चा क्या करेगा, इसको पूरा ऐसे पढ़ना शुरू करेगा और एंड तक जाएगा। एक स्मार्ट बच्चा क्या करेगा, पहले इंपॉर्टेंट पोर्शन कर लेगा ये सारा, फिर बाकी बचा हुआ एक्स्ट्रा वो कर लेगा, लेकिन पहले इंपॉर्टेंट पोर्शन करेगा। तो मैं क्या कहूंगी, पहले इंपॉर्टेंट चीजें करो फिर एक्स्ट्रा चीजें पढ़ना। कॉलेज में पेपर में बहुत सारा चॉइसेस होता है, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको सारा सारा पढ़ने की भी जरूरत है। इतनी चॉइस होती है कि अगर आप सिलेक्टेड पोर्शन भी करके जाओ फुल मार्क्स आ सकते हैं, इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है। तो जब तैयारी कर रहे हो थोड़ा सा स्मार्टली काम करो, इंपॉर्टेंट चीजें पहले करो, बाकी छोड़ना कुछ नहीं है, उनको भी पढ़ेंगे, लेकिन पहले इंपॉर्टेंट चीजों को फटाफट से करके रख लो, ठीक है। तो विदाउट एनी डिले स्टार्ट करते हैं आज की class. तो रिलेशन एंड functions हमने स्टार्ट किया हुआ CHAPTER एंड रिलेशन फंक्शन का आज लास्ट class है, ये CHAPTER आज कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। आज क्या पढ़ने वाले हैं, super duper easy inverse function. मैं आपको बताऊंगी inverse function होता क्या है और फिर आप मुझे सॉल्यूशंस बताओगे क्वेश्चंस के। करें स्टार्ट फिर? चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की class. Inverse function होता क्या है, जैसे inverse रिलेशन किया था ना, वैसे ही inverse function. देखो कैसे, मान लो फंक्शन क्या है ए से बी, तो जो एफ inverse है फंक्शन का inverse, उसको कैसे लिखते हैं, एफ inverse. अगर एफ ए से बी है, एफ inverse होता है बी से ए, ये चीज क्लियर है। अगर फंक्शन ए से बी है तो एफ inverse कहां से कहां होगा, बी से ए, उल्टा जाता है। अगर ये ए से बी तो ये बी से ए होगा, कौन, एफ inverse, इसमें कोई दिक्कत। अब आगे चलते हैं, अगर फंक्शन ए से बी है तो एफ ऑफ ए बी के इक्वल होगा, पहले मुझे बता दो, अगर फंक्शन ए से बी है तो एफ ऑफ ए बी के इक्वल होगा कैसे? अगर यहाँ का कोई ए एलिमेंट है, यहाँ का कोई बी एलिमेंट है, ये फंक्शन है, इसमें relations तो होंगे, ए का बी से रिलेशन होगा तो F of A equal to B होगा, ऐसे लिखते हैं ना functions में, ये चीज क्लियर है। अब आगे देखो, जैसे एफ ऑफ ए बी है, inverse में क्या होता है, ये एफ उधर चला जाता है, लेकिन inverse बन के यहाँ पे ए ही रह जाएगा, ये एफ inverse बी बन जाएगा। जैसे प्लस उधर जाके माइनस हो जाता है, मल्टीप्लाई उधर जाके डिवाइड हो जाता है, वैसे ये फंक्शन उधर जाके एफ inverse बन जाता है। तो A is equals to F inverse B, या फिर बोले तो F inverse B is equals to A, this is the inverse function. आप एक्स इक्वल टू वाई लिखो या वाई इक्वल टू एक्स, फर्क नहीं पड़ता ना, एक ही बात है। तो A is equals to F inverse B लिखा था मैंने, F inverse B is equals to A लिख दिया, this is the inverse function. बहुत ध्यान से आराम से समझो, बहुत ईजी है। मान लो एक फंक्शन था ए से बी, तो एफ inverse कहां से कहां होगा, बी से ए होगा।
अगर ये एफ ऑफ ए बी है, एफ उधर जाके inverse बन जाता है, तो ये एफ inverse बी ए के इक्वल हो गया। ये चीज समझ आई। दूसरी चीज, अब यहाँ पे बी था ना डोमेन, तो हमेशा कोई भी फंक्शन अपने डोमेन के एलिमेंट पे लगता है, तो एफ inverse बी बी पे ही लगना था, इसलिए एफ inverse बी ए के इक्वल आया। ये चीज क्लियर है, अच्छे से समझ आ गई। एक चीज और, क्या हम हर फंक्शन का inverse निकाल सकते हैं? मैंने आपको एफ दिया, क्या आप इसका एफ inverse बना सकते हो? जी दिया, क्या जी inverse बना सकते हो? नहीं, हर फंक्शन का inverse नहीं निकाल सकते, उन्हीं functions का inverse निकलता है जो फंक्शन बाइजेक्टिव होते हैं। बाइजेक्टिव का मतलब वन वन भी हो और ऑन टू भी हो। अगर मेरा एफ वन वन भी है, ऑन टू भी है, मतलब बाइजेक्टिव है, तब मैं कहूंगी कि एफ inverse एग्जिस्ट करता है। अगर ये बाइजेक्टिव नहीं है तो एफ inverse एग्जिस्ट नहीं करता। ये चीज क्लियर है, समझ आ गई चीज? पहले मैंने आपको डेफिनेशन बताई, ये सेकंड नोट लगा लो कि अगर फंक्शन बाइजेक्टिव है तो एफ inverse एग्जिस्ट करेगा, नहीं तो नहीं। थर्ड चीज देखो बहुत ध्यान से, मान लो एफ ऑफ ए बी था, है ना, इसका मतलब ए किससे रिलेटेड है, बी से रिलेटेड है। फिर मैं ये एफ inverse कहाँ लेगी, इधर लेगी। ये ए इज इक्वल्स टू क्या बन गया, एफ inverse बी, मतलब एफ inverse बी क्या आ गया, ए आ गया, मतलब बी किससे रिलेटेड हो गया, ए से रिलेटेड हो गया। मतलब फंक्शन में ए बी से रिलेटेड होता है, ए कॉमा बी होता है, एफ inverse में उल्टा हो जाता है, बी ए से रिलेटेड हो जाता है, बी कॉमा ए हो जाता है। अगर ये दो तीन चीजें आपको डेफिनेशन, बाइजेक्टिव की कंडीशन और ये कंडीशन समझ आ गई, आज की class सुपर डुपर आपको इजीली समझ आ जाएगी। समझ आई चीज? अगर फंक्शन मान लो, देखो एफ ऑफ ए बी था तो ए बी से रिलेटेड था, अब इसने एफ inverse बना था, बन गया, हमें कोई दिक्कत नहीं है। F inverse B equal to A आया, मतलब बी किससे रिलेटेड हो गया, ए से। तो पहले ए बी की ब्रैकेट बनी, ए बी से रिलेटेड था, inverse में आके वो बी ए से रिलेटेड हो गया, इसमें कोई दिक्कत। चले आगे, हमेशा जो एफ की ब्रैकेट में होता है या एफ inverse की ब्रैकेट में होता है वो दूसरे से रिलेटेड होता है, तो यहाँ पे बी ए से रिलेटेड हो गया। समझ आई ये चीज? अभी क्वेश्चंस में और अच्छे से समझ आएगा। अब फटाफट से डेफिनेशंस पढ़ लेते हैं, लिखा क्या है, फिर आगे चलते हैं क्वेश्चंस पे, ठीक है। वो कहते हैं अगर एफ ए से बी कोई bijective function है, मैंने बोला था उसी फंक्शन का inverse निकाल सकते हैं जो बाइजेक्टिव हो, ठीक है। वो कह रहे हैं कोई फंक्शन है जो बाइजेक्टिव है, मतलब वन वन है, ऑन टू है, और कैसे डिफाइंड है, F of A equal to B. अब ये ए जो है कहाँ से है, ए से होगा, ये जो बी है कहाँ से होगा, बी से होगा, क्योंकि फंक्शन ही हमारा ए से बी था ना। ये साइन से डरते तो नहीं अभी तक आप बिलोंग, जैसे आप किस सिटी से बिलोंग करते हो, है ना, फॉर एग्जाम्पल अनामिका ले लिया, ठीक है, अनामिका किस सिटी से बिलोंग करती है, तो ये बिलोंग का साइन है, मतलब पूरा ना लिखना पड़े बिलोंग। वैसे ये स्मॉल ए कहाँ से आया है, कैपिटल ए की सिटी से आया है।
समझ आई चीज? तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है स्मॉल ए कैपिटल ए से, स्मॉल बी कैपिटल बी से। वैसे भी ये वाला एलिमेंट हमेशा डोमेन से होता है और राइट हैंड साइड वाला कोडोमेन से होता है, ठीक है। उन्होंने एफ के बारे में बताया कि एक फंक्शन है, बाइजेक्टिव है और ऐसे हम डिफाइन कर सकते हैं। आगे क्या बोला, कहता जो inverse function है एफ का वो एफ inverse है, वो कैसा होगा, बी से ए। अगर फंक्शन ए से बी है उसका inverse बी से होगा, मैंने भी आपको ये बताया। डिफाइन कैसे होता है ये, F inverse B is equals to A से। इसमें कोई दिक्कत? देखो वैसे ही बनाया, जैसे एफ ऑफ ए क्या था, बी था, ये एफ उधर गया inverse बन गया, A is equals to F inverse B. उसी से देखो यहाँ पे लिखा है F inverse B is equals to A, इसमें कोई दिक्कत? अगर आप A equal to F inverse B लिखो या F inverse B equal to A, ये एक ही बात है ना, चाहे इधर लिखो या इधर, है तो इक्वल ही, वही लिखा हुआ है। जहाँ पे वो बता रहा है कि ए अभी भी कैपिटल ए से है और स्मॉल बी अभी भी कैपिटल बी से। क्लियर हो गया यहाँ तक? अब आगे देखो, अब हमने कहा कोई फंक्शन ऐसा नहीं कि हर फंक्शन का हम inverse निकाल देंगे, उन्हीं functions का inverse निकल सकता है जो क्या हो, बाइजेक्टिव हो, मतलब जो वन वन भी हो ऑन टू भी हो। चलो ठीक है। फिर ऐसे functions जिनका inverse निकल सकता है, जो बाइजेक्टिव है, उन फंक्शन को क्या बोलते हैं, इन्वर्टिबल बोलते हैं। जो functions का inverse हम निकाल सकते हैं उनको क्या बोलते हैं, इन्वर्टिबल। समझ आ गई चीज? आगे कहते हैं अगर फंक्शन बाइजेक्टिव नहीं है तो हम उसका inverse function डिफाइन नहीं कर सकते। अगर उसको अपना inverse ढूंढना है तो पहले तो वो बाइजेक्टिव होना चाहिए और ऐसा फंक्शन जिसका inverse निकाल सकते हैं उसको इन्वर्टिबल बोलते हैं। ये चीजें क्लियर होगी। अब क्या करते हैं, क्विकली रिवाइज कर लेते हैं हमने पढ़ा क्या। हमने पहले डेफिनेशन पढ़ी inverse function की, फिर हमने देखा कि फंक्शन अगर one one on to होगा तभी उसका inverse निकाल सकते हैं, नहीं तो नहीं। और ऐसे फंक्शन जिनका inverse निकलता है उन्हें क्या कहते हैं, इन्वर्टिबल functions. क्या कहते हैं, इन्वर्टिबल फंक्शन। क्लियर है ये चीज? अब चलें आगे, बहुत सिंपल है। आगे देखो, अब क्वेश्चन क्या कहता है, ए ये दे रखा है, बी ये, एफ ये दे रखा है, डिटरमिन द inverse. हमें inverse निकालना है, बहुत सिंपल है। एफ क्या है मेरे पास, A one B three C two, ठीक है। अब एक बात बताओ, एफ inverse मैंने क्या बोला था कि ये उल्टा हो जाते हैं। अगर एफ में ए वन है, एफ inverse में वन ए हो जाएगा। अगर यहाँ पे बी थ्री है तो यहाँ पे थ्री बी हो जाएगा, यहाँ पे सी टू है तो टू सी हो जाएगा। दैट्स इट. अगर फंक्शन आपको ये दे रखा है, ए का वन से रिलेशन है, एफ inverse में क्या हो जाएगा, वन का ए से रिलेशन हो जाएगा। जैसे मैंने बताया था एफ में ए का बी से रिलेशन था, एफ inverse का क्या हो गया था, बी का ए से हो गया था। तो बस एफ inverse में उल्टा लिख देते हैं, अगर ए का वन से है, इसमें वन का ए से हो जाता है, इसमें कोई दिक्कत, क्लियर है ना चीज, कोई टफ तो नहीं है। अब आगे देखो, ये इसका सोल्यूशन है, one A two C three भी लिखा हुआ है जैसे मैंने आपको बताया। आगे चलते हैं, next is show that the function this and this for all x belongs to R are inverse of each other. मुझे शो करना है कि ये जो एफ और जी है एक दूसरे का inverse है। क्या शो करना है, एक दूसरे का inverse. अगर आपको किसी दो फंक्शन को एक दूसरे का inverse शो करना है, आप उनकी कॉम्पोजिशन निकाल दो। क्या निकाल दो, आप उनकी कॉम्पोजिशन निकाल दो।
आप कॉम्पोजिशन जब निकालोगे एफ ऑफ जी एक्स का आंसर अगर x आ गया तो ये एक दूसरे का inverse बन जाएंगे। नोट कर लो ये पॉइंट। अगर आपको दो functions को एक दूसरे का inverse दिखाना है, उन दोनों की कॉम्पोजिशन निकालो, जिस पे कॉम्पोजिशन लग रही है, मान लो x पे, आपका सोल्व करके आंसर x ही आना चाहिए, तो अगर ऐसा होता है इट मीन्स ये एक दूसरे का inverse होंगे। ये चीज क्लियर है। ऐसे सिमिलरली हम जी ऑफ एफ पे लगाएंगे, x करेंगे, अगर वापस से x आंसर आया तो हम कह देंगे कि यस f और g एक दूसरे का inverse है। एक कंडीशन है अगर आपको किसी भी दो function को एक दूसरे का inverse दिखाना है। समझ आ गई चीज? मुझे f और g को एक दूसरे का inverse दिखाना है, करते हैं फटाफट से। केस वन क्या करेंगे, f ऑफ जी एक्स निकालते हैं, ठीक है। कल मैंने आपको बताया था जी एक्स के पास इसको फटाफट से पकड़ लेगा तो ये एफ जी एक्स बनेगा, ठीक है। जी एक्स क्या है, एक्स की पावर वन बाई थ्री, तो ये एफ ऑफ एक्स की पावर वन बाई थ्री बन जाएगा। आगे देखो, अब एफ ऑफ एक्स क्या है, ध्यान से दें, एफ ऑफ एक्स क्या है, एक्स क्यूब। मुझे चाहिए एफ ऑफ एक्स की पावर वन बाई थ्री। अगर लेफ्ट हैंड साइड एक्स की जगह एक्स की पावर वन बाई थ्री डल रहा है तो राइट हैंड साइड भी एक्स की जगह एक्स की पावर वन बाई थ्री डलेगा और ऊपर वाला थ्री एज इट इज। ये चीज क्लियर हुई। अगर लेफ्ट हैंड साइड मैंने एक्स की जगह क्या डाला, एक्स की पावर वन बाई थ्री, तो राइट हैंड साइड भी एक्स की जगह क्या डलेगा, एक्स की पावर वन बाई थ्री ही। क्लियर होगी चीज। तो यहाँ पे डाल देते हैं एक्स की पावर वन बाई थ्री और ये ऊपर वाला थ्री भी तो है, इसको यहाँ लिख देते हैं। अब ये पावर क्या हो जाती है, मल्टीप्लाई हो जाती है, x की power one by three into three, three से थ्री कैंसिल, आंसर क्या आया x। ये तो बहुत अच्छा हो गया, एफ ऑफ जी एक्स डालने से x ही आंसर आ रहा है। इट मीन्स केस वन तो सक्सेसफुल हो गया कि मेरा यहाँ पे f of g x is equals to x ही आ गया, इसमें कोई दिक्कत। चले आगे, अब केस टू पे चलते हैं। केस टू क्या दिखाना है मुझे, मुझे ये दिखाना है कि जी ऑफ एफ एक्स भी क्या आता है, एक्स आता है। अगर ये दोनों केसेस सेटिस्फाई हो जाते हैं तब हम कह सकते हैं कि ये एक दूसरे के inverse है। अब यहाँ पे ध्यान से देखो ये क्या बनेगा, देखो स्टार्ट करते हैं, जी ऑफ एफ एक्स निकालना है। अब पहले एफ है ना एक्स के पास, एफ एक्स को पकड़ लेगा, तो g f of x, f of x क्या है, एक्स क्यूब, डाल दो यहाँ पे, दैट इज एक्स क्यूब, ठीक है। अब जी ऑफ एक्स है क्या, दैट इज एक्स की पावर वन बाई थ्री। मुझे चाहिए जी ऑफ एक्स क्यूब, तो मैं लेफ्ट हैंड साइड एक्स की जगह क्या डाल रही हूँ, एक्स क्यूब, तो राइट हैंड साइड भी एक्स की जगह क्या डलेगा, एक्स क्यूब, और वन बाय थ्री बाहर वाला एज इट इज। ये चीज क्लियर है। इसका मतलब यहाँ पे एक्स क्यूब की पावर वन बाय थ्री, ये पावर बाहर वाली मल्टीप्लाई हो जाती है, तो x की power three into one by three यहाँ क्या आ जाएगा, x की पावर वन, दैट इज x। मतलब ये जी ऑफ एफ एक्स भी मेरे पास क्या आ गया, दैट इज एक्स। इसमें कोई दिक्कत, समझ आई चीज? मतलब अगर मैंने एफ ऑफ जी एक्स निकाला वो भी एक्स आ रहा है, अगर जी ऑफ एफ एक्स निकाला वो भी क्या आ रहा है, एक्स आ रहा है। इसको और कैसे लिख सकते हैं, अगर मैं ये एक्स एक्स ना लिखना चाहूँ, मतलब मेरे पास एफ ऑफ जी आई आ रहा है। आई का मतलब क्या है कि जो एलिमेंट डालते हैं वही एलिमेंट आंसर आ जाता है, आइडेंटिटी की तरह। ऐसी एक्स एक्स ना लिखना चाहूँ तो मतलब जी ऑफ एफ क्या आ रहा है, आई आ रहा है, आइडेंटिटी आ रहा है। ये चीज समझ आ गई? मतलब एक्स डालने से एक्स मिल रहा है। आइडेंटिटी फंक्शन में क्या होता था, जो डालते थे वही मिल जाता था, तो एक्स डालने से एक्स मिल रहा है, इसका मतलब एफ ऑफ जी क्या है, आई है, जी ऑफ एफ भी क्या है, आई है। इट मीन्स कि G and F are inverse of each other, अगर ये दोनों कंडीशन इन्होंने सेटिस्फाई कर दी। ये चीज क्लियर है? बहुत सिंपल है, अगर आप आराम से चलते जाओ। इसमें कोई डाउट तो नहीं है कि आई क्यों लिखा है, बिल्कुल सिंपल सा, एक्स डालने पे एक्स आ रहा है ना, तो आइडेंटिटी की तरह ट्रीट हुआ, तो एफ ऑफ जी को आई लिख दिया। एक्स डालने पे यहाँ पे भी एक्स आ रहा था, जी ऑफ एफ को भी आई लिख दिया। अगर एफ ऑफ जी भी आई आ रहा है, जी ऑफ एफ भी आई आ रहा है, तो एफ और जी एक दूसरे का inverse होते हैं। चले आगे, क्वेश्चन क्लियर है, इजी था, बहुत सिंपल। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले, चले फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Let x is this, f of x define किया हुआ है कि यहाँ पे वैल्यूज दी हुई हैं, डिटरमिन करो। ये स्क्वायर क्यूब, ये हमने पावर्स कल निकाल ली, आज निकालना है एफ inverse. बहुत सिंपल है, आप बताओ निकाल सकते हो ना। देखो एफ क्या है, दैट इज ए बी, आगे क्या है B A and C C, ठीक है। अब एफ inverse निकालो, क्या आएगा, दैट इज उल्टा करना है बस, बी ए हो जाएगा, ए बी हो जाएगा एंड सी का सी रहने वाला है। इसमें कोई दिक्कत, इस ए बी को बी ए लिख दिया, इस बी ए को ए बी, सी और सी तो एज सच रहने वाले हैं। दिस इज द inverse है कुछ, बस उल्टा ही तो करना है। बताओ ये वन मार्क का क्वेश्चन आता है। चले आगे, चले फिर लास्ट क्वेश्चन इज, अगर फंक्शन मेरा दिया हुआ है set of integers to the set of integer, मतलब फंक्शन क्या है z से z, ठीक है, such that f of x क्या दे रखा है x प्लस वन, राइट। क्या कह रहा है, if f is invertible, if so find it inverse. कहता है अगर इन्वर्टिबल है, मतलब अगर इसका inverse एग्जिस्ट करता है तो बताओ और inverse निकाल के भी दो। समझ आई चीज? अच्छा, किसी का अगर मुझे ये चेक करना है inverse एग्जिस्ट करता है या नहीं, कैसे चेक करूंगी? मैं ये चेक कर दूंगी क्या वो function one one on to है, मतलब बाइजेक्टिव है। अगर फंक्शन वन वन भी हो गया, ऑन टू भी हो गया, तो उसका inverse एग्जिस्ट करेगा। inverse एग्जिस्ट करेगा मतलब वो फंक्शन क्या हो जाएगा, इन्वर्टिबल हो जाएगा। समझ आई चीज? जिसका inverse एग्जिस्ट करता है उसी को तो इन्वर्टिबल कहते हैं। तो अगर मुझे चेक करना है कि फंक्शन इन्वर्टिबल है कि नहीं, मैं ये चेक कर दूंगी कि उसका inverse एग्जिस्ट करता है कि नहीं। और वो कैसे चेक करते हैं, one one on to से। समझ आई चीज? आप one one on to के क्वेश्चंस कहाँ करे थे हमने, करे थे ना, कब करे थे, एक दो दिन हो गए, हाँ लास्ट टू लास्ट class में किए थे, वही आज हम करने वाले हैं। सबसे पहले क्या चेक करेंगे, वन वन चेक करेंगे। One one on to important है, इसको अच्छे से करके जाना एग्जाम्स में।
अब देखो पहले चेक करते हैं वन वन, वन वन के लिए क्या करते हैं, लेट करते हैं कि f of x one f of x two के इक्वल है और प्रूव करेंगे कि एक्स वन एक्स टू के इक्वल आ जाएगा। जिसने one one on to की class देखी उसको अच्छे से समझ आएगा। अब देखो एफ ऑफ एक्स ये ना, एफ ऑफ एक्स वन क्या होगा, x one plus one, f of x two क्या होगा, एक्स टू प्लस वन। अब यहाँ पे एक्स वन किसके equal, x two plus one, ये प्लस वन हो जाके माइनस हो जाएगा, तो यहाँ से एक्स वन किसके इक्वल हो गया, एक्स टू के इक्वल हो गया। समझ आई चीज? मतलब एफ ऑफ एक्स वन अगर मैंने एफ ऑफ एक्स टू के इक्वल करा, उससे मेरा एक्स वन एक्स टू के इक्वल आ गया, तो यहाँ से मेरा फंक्शन क्या हो गया, वन वन हो गया। क्या करते हैं हम हमेशा इसमें f of x one f of x two के इक्वल लिखते हैं और वहां से प्रूव करते हैं कि एक्स वन एक्स टू के इक्वल आ जाए। अगर ऐसा होता है तो वो फंक्शन क्या हो जाता है, वन वन हो जाता है। समझ आई चीज? बहुत सिंपल है, मैंने one one on to की class में एक्सप्लेन किया था। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट अब क्या प्रूफ करेंगे, ऑन टू प्रूफ करेंगे। ऑन टू के लिए क्या करते हैं, याद है क्या करते थे, एफ ऑफ एक्स को वाई डालते थे, ऑन टू प्रूफ करते हैं। देखो ध्यान से, एफ ऑफ एक्स को वाई डालो, let f of x is equals to y. ध्यान से देखो, अब यहाँ पे एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है, एक्स प्लस वन, ये रही, इज इक्वल्स टू वाई। यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, वाई माइनस वन। हमेशा एफ ऑफ एक्स को वाई डालते हैं और एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं। इसका मतलब क्या है, कहते हैं कि जो हमने वाई डाला है उसके लिए एक एक्स की वैल्यू हमें मिल रही है, इसी को तो ऑन टू कहते हैं कि कोडोमेन की हमें प्री इमेज मिल जाए, कोडोमेन के एलिमेंट की क्या मिल जाए, प्री इमेज मिल जाए, उसे ऑन टू कहते हैं। तो एक y के लिए x की वैल्यू हम निकाल पा रहे हैं y माइनस वन, इसे हम क्या कहते हैं कि फंक्शन की प्री इमेज एग्जिस्ट कर रही है, मतलब फंक्शन ये मेरा ऑन टू भी हो गया। जिसने one one on to class देखी है उसको अच्छे से समझ आ रहा होगा, नहीं देखी कोई दिक्कत नहीं है, प्लेलिस्ट का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आराम से आके पूरी प्लेलिस्ट आप देख सकते हो इस चैप्टर की। समझ आई चीज? एक दिन में मतलब हार्डली टू टू थ्री आवर्स लगेंगे, चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा आपका, ठीक है। अब आगे ध्यान से देखो, फंक्शन वन वन भी हो गया, फंक्शन ऑन टू भी हो गया, तो अब इसका मतलब इसका inverse एग्जिस्ट करता है। जो फंक्शन वन वन भी है ऑन टू भी है, उसका inverse एग्जिस्ट करता है, मतलब फंक्शन क्या है, इन्वर्टिबल। फंक्शन क्या है, इन्वर्टिबल। अगर फंक्शन का inverse एग्जिस्ट करता है मतलब वो फंक्शन इन्वर्टिबल है। अब आगे देखो, वो कह रहे हैं सो फाइंड इट्स inverse. अगर इन्वर्टिबल है तो उसका inverse निकालो, बहुत ईजी है, यहीं से ऑन टू से ही inverse निकलेगा। मेरे पास एफ ऑफ एक्स मैंने वाई लिया था, लिया था, ठीक है, एक्स की वैल्यू क्या आ गई थी, वाई माइनस वन आ गई थी ना, इस एक्स की वैल्यू को यहीं डाल दो, f of y minus one is equals to y. ये चीज समझ आई, ऑन टू से ही inverse निकलता है। एफ ऑफ एक्स को क्या लिया था, वाई लिया था, एक्स की वैल्यू क्या आ गई थी, वाई माइनस वन, यहीं पे ये वैल्यू डाल दो वापस, f of y minus one equal to y. ये अगर इधर एफ है उधर जाके क्या बन जाएगा, f inverse, y minus one is equals to f inverse y, this is the inverse, ये आपका inverse है।
क्लियर हुई ये चीज? inverse निकालना समझ आया? ऑन टू से ही निकल जाता है, बस एफ ऑफ एक्स को वाई लिया था, यहाँ पे वैल्यू डाल दो इसकी, दिस इज द inverse. अगर ये वाई में लिखा है एक्स में भी लिख सकते हैं, that is x minus one is equals to f inverse x, मतलब एफ inverse एक्स की वैल्यू क्या आ गई, x minus one. This is done. ये हमारे पास inverse आ गया। समझ आई चीज? यहाँ पे वाई वाई था, मैंने वाई की जगह एक्स डाल दिया, बस कुछ नहीं किया। यहाँ पे f inverse x, x minus one, इधर उधर लिखा है, बस लेफ्ट को राइट में लिखा, राइट को लेफ्ट में, कोई फर्क नहीं पड़ता, बिल्कुल सेम बात है। तो एफ inverse एक्स का आंसर क्या आया, एक्स माइनस वन। उसने कहा था ना फाइंड इट्स inverse, उसका आंसर है एक्स माइनस वन। क्लियर है चीज? बहुत सिंपल हम चले हैं, क्योंकि मेरे पास फंक्शन भी एक्स में था ना, तो मैंने इसलिए inverse भी एक्स में निकाला, इस वाई की जगह एक्स लिखा है। हम वेरिएबल्स ऐसे चेंज कर सकते हैं अगर सारों को एक साथ कर रहे हैं। समझ आ गई चीज? This is the inverse. पहले one one on to check किया एंड ऑन टू से ही inverse निकल आता है। आई होप आपको अच्छे से क्लियर है, इसको कर लेना इंपॉर्टेंट है। एक बार नहीं समझ आया दोबारा एक बार रिपीट पे देख लेना, बहुत अच्छा समझ आ जाएगा, क्योंकि पहले आपको देखो बेस नहीं बना होता ये क्या है, फिर एक बार कंप्लीट करने के बाद आपको फिर भी थोड़ा सा पता लगता है अच्छा हाँ ऐसे ऐसे हो रहा है, तो जब आप दोबारा देखते हो आप चीज़ों को लिंक करना स्टार्ट कर देते हो। ठीक है, I hope you like this video. इसी के साथ ये CHAPTER हमारा कंप्लीट होता है, that is functions, relations and functions. Next chapter क्या होने वाला है मैंने आपसे पूछा तो है, देखते हैं मैं कौन सा CHAPTER स्टार्ट करवाती हूँ, मैं खुद देखूंगी कि कौन से ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज में कॉमन CHAPTER है वो मैं करवाऊंगी। ठीक है, I hope you like this video. If you like this video do like, share, comment and subscribe to my channel which is Dream Maths. Thank you so much for watching.